उन्हारण आठ दो अंकों वाली कितनी संख्याएं पांस से विभाज है हल पांस से विभाज होने वाली दो अंकों की संख्याओं की शिंकला इस प्रकार है दस, पंद्रा, बीस, और अंत में पंचानवे सो क्यों की तीन अंकों वाली संख्याओं है इसलिए हम सो को नहीं लेंगे हमारा अंतिम पद पंचानवे होगा यहाँ एक समांतर शेणी है जिसमें प्रथम पद ए बराबर 10, सर्वांतर डी जो है हमारे पास 15 रिण 10 बराबर पाँच और अन्वा पद अन्वा पद अन्वा पद अन बराबर पंचानवे चूंकि अन्वा पद अन्वा पद अन बराबर अ प्लस अ धन कुष्टक में अन रिण एक कुष्टक बन गुड़ा डी होता है यहां अन कमान पंचानवे है तो हम अन के स्थान पे पंचानवे रखेंगे बराबर एक कमान दस है तो यहां दस रखे धन एन हमें पता ग्याद करना है एन रिणे कुष्टक में और डी कमान सरवांतर हमने पंच ग्याद किया है दूसरे पत से प्रतम पत को घटाया है पंदरह में से दस को घटाने पर हमें पंच प्राप्त हुआ जो डी सरवांतर पंच को हमने समीकरन में रखा या पंचानवे बराबर दस कुष्टक को खोलेंगे तो धन पाँच और पाँच रिन एक से गुड़ाओंगा तो रिन पाँच या पंचानवे बराबर 10 में से 5 को घटाएंगे तो 5 धन 5 या 5 एन बराबर 95 का पक्षाधर करेंगे तो रिण 5 या 5 का पक्षाधर करने पर ये रिन 5 हुआ पांच N को हमने बायपक्ष में लिखा और 95 रिण 5 को दायपक्ष में या N बराबर 95 रिण 5 बराबर 90 और यहां 5 का पक्षांतर करेंगे तो बटा 5 तो यहां पर N कमान 90 बटा 5 अठारा प्राप्त होंगा इस तरह से हमने देखा कि N बराबर 18 है इसलिए पांच से विभाज दो अंकों वाली 18 संख्याए है या इस उधारन का हल होगा